रैदास जी जाती के मोची थे जूता सिलते थे उनके पास एक चमडे का क्योंकि जूता सिलना मतलब उनके पास चमडे का काम था तो उनके पास चमडे का एक पात्र था उसमें पानी भरके रखते थे चमड़ा धुलने वाला मतलब चमड़े को धुलना पड़ता न जूता बनाने के पहले तो रैदास जी जूता बनाते थे तो चमड़ा धुलते थे तो जिस पात्र में वो चमड़ा उसे बोलते कठवता फिर कहावत चालू हो गई कि मन चंगा तो कठोती में गंगा तो उसे में चमडे धुलने वाला पानी एक राजा वहां से निकला तो राजा ने बड़ा नाम सुना था रायदाश जी का तो उसी गंदे पानी को उठा करके उन्होंने दे दिया संद थे दे दिया राजा को लगा रे राम राम ये पानी नहीं पीया और पीछे कोई श्रद्धावान भग्त्य था उन्होंने पी लिया तो जो पी लिया उनको बहुत भयंका रोग था पीते ही रोग समाफ्त हो गया काया सुंदर हो गई दिब्ब शरीर हो गया अब राजा चरणों में गिर पड़ा महराज ये पानी सामाने मान रहा था मैं पर ये सामाने नहीं है क्रिपा करो मुझे फिर दो बोले अब नहीं मिलेगा अब ये तुमारे लिए तो गंदा पानी है इसलिए अब ये गंदा ही है तुमारे लिए तुमारे लिए तुमारा न यह मेरे पैसे गें मैया को दे देना, थोड़ा सा प्रषाद दी, थोड़ा सा फूल दी थोड़ से. जो भी दिया. तो वुआ अदमी चला, ओ गंगा मैया के पास पहचा, तो गंगा मैया ने हाँच उठा कर का इसले मेरे रहतास ने सामान दिया, वो कहां है, ये सत्य घटना है, लिखी हुई भक्त माल में, उसने गंगा जी को दिया, फिर गंगा जी ने सौने की दो चूड़ियां दिया, बोले ये मेरे भक्त रैदास को पकड़ाना, अब जो आदमी गया छा, उसके मन में कपट आया, कि गंगा मही ने जो चूड़ियां दिए, वो बड़ी अच्छी थी, उसके मन में पाप आ गया, उसको लगा कि उसे थोड़ी पता कि गंगा मही ने कुछ दिया है, तो उसने भही अब आ जार में वो चूड़ियां बेंच दि, ओ चूड़ी जब बेंचा, तो वो चूड़ी इतनी अनमोल थी, तोव वहां के राजा कि वहां का सवनार जो लिया उसने कहा महराज राजा साहब मैं राणीजी के लिए संडर सुडीयां लेकर आया हूं तो राजा ने दिखाया वो सौनी ने एलो अब राणी ने कहार दो سॉंडयां तो एक हाथ मैं पहनूंगी आप दो और लाव सौनी जी, ऐसी चूड़ियां तुम बनाओ, सुनार बोला मैं नहीं बना सकता, ये तो मुझे किसी ने बैची है, किसने बैची बता लगाओ, पकड़ा गया, क्यों रहे ये चूड़ी तुझे किसने दी, बोले गंगा महिया ने दी, बोले गंगा महिया ने क्यों द आपके लिए भी उन्होंने कुछ दिया है नहीं बताया अब राजा ने दिंडोरा पिटवाया यह चूड़ी कहां से आई बोले गंगा मैया ने दी किसके कहने पर दी बोले रैदाज जी अब राजा रैदाज जी के बास गए बोले तुम बहुत बड़े भगत हो मेरी पतनी क के लिए दो चोड़ी और मंगवाव गंगा मैया से कोई सुनार बनानी सकता क्योंकि अलग परकार की डिजाइन अलग परकार का गंगई मैया का दिया प्रशाद है तो वो संसार की वस्तों से कैसे मैच करता हो कौन बना सकता था उन्हें वो दिब चीजां चीज अब राजा बोला या तो तुम मंगवाव वरना मैं कुमारी हत्या करूगा राजा बड़ा उदंड दुष्ट अब रैदास जी बोले भाईया मार दो और क्या करोगे लेकन मैं अपनी मैया को परिजान नहीं कर सकता कोई मैं कोई मांगने पैठा हूं कोई ब्यापारी हूं वो तो मैया नहीं अपनी स्रद्धा से देदी तो देदी मैं कोई मांगता छोड़ी हूं मैं करता क्या इन चीजों का बड़ी कथा है राधास जी के पास एक बार भगवान आये छे पारस पत्थर लाये छे के लो इसको घिसना सौने लोहे पर सौना होगा जो चाहे करो मना कर दिया ऐसा बुद्धी विगाड़ देता है नहीं चाहिए अब भाईया राजा जिद्धी फासी पर लटकाएंगे आपको अब रहदास जी की बात आ गई कि तुम सच्छे भक्त हो तो बुलाओ गंगा महिया को देंवो चूडियां लो भाईया तब रहदास जी ने गंगा महिया को पकारा है मा यह मुझे मार्द इसका गमनी है लेकन आज यह मेरी भक्ती पर आचा गई कि आप भक्त हो या ऐसे हो तब उसके जो कठावता था जिसमें गंदा पानी भरा रहता था सब के देखिते उसमें गंगा महिया का हाथ प्रगट हुआ और फिर वैसी की वैसी दो च का धान हो गया राजा चरणों में गिर पड़ा और तब से कहावत चालू हो गई कि मन चंगा तो कठावती में तो पहली वार कठावती में गंगा स्री रैदास जी ने प्रगट की थी तो रैदास जी मोची थे लेकिन बड़े बड़े संत उनके घर में कड़ी चावल खाने आते थे उनकी पतनी के हांथ का भगवान स्वयम आते थे कड़ी चावल खाने उनके यहां लंगर चलता था बाद में भगवान ने आदेश दिया रैदास मेरी आज्या है कि तुम्हें मैं धन देता हूं तो मुसका सदुप्योग करो तो उनके जो शालिक ग्राम भगवान थे तो वहां पर रोज उने आठ स्वर्ण मुद्राइं मिला करती थी भगवान दिया करते थे रैदास जी को और कहा था कि इससे तुम समाच की सेवा करो तो वह अखंड लंगर चलाते थे भंडारा जैसे गोरीगोपाल जी को भंडारा चलता है ना आपको क्या लगता है य हमारे रिसी मुनी इस पध्धती को जीते रहे यह कारिक करते रहे हैं अन्चेत्र संत लोग चलाते रहते थे जिसके पास सामर्थ थी रैदास जी चलाते थे रैदास जी कि यहां कोई आए सबको पेड़ और और इतना सब था और फिर भी वो कुटिया में जूता सिला करते कर्मनी छोड़ा अपना जूता सिलते जो मिल जाए उसी से साधु सेवा करें और जो आठ स्वर्नमुद्राएं उन्हें रोज मिलती थी अब आठ स्वर्नमुद्राएं बहुत होती हैं तो उससे जो भी उन्हें मिलता वो रोज बैच कर और उससे डाल चामल सबजी रोटी खरीद कर और संतों को बटवा एक रुपए बचाते नहीं थी जो आए पूरा खाओ आज खाओ कल फिर ठाकुर देगा तो शालिक राउनके भगवान उन्हें रोज दिया करते तो यह स्री रैदास जी जाती के मोची थे लेकिन स्रेश्ठ थे